C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। ध्वनि पुस्तक Sankshipt Buddhacharitra, कक्षा आठ के लिए हिंदी की पूरक पाठ्य पुस्तक। Shabdarth aur Tipani. पृष्ठ संख्या अस्सी। अंगीरस या अंगिरा, अर्थात ब्रह्मा के दस मानस पुत्रों में से एक, सप्त ऋषियों में से एक ऋषि। इन्होंने स्मृतियों की रचना की थी, इसलिए इन्हें स्मृतिकार भी कहा जाता है। अंतेवासी, गुरुकुल या आश्रम में रहने वाला छात्र। अंबरीश, सूर्यवंशी राजा इक्ष्वाकु की अट्ठाईसवीं पीढ़ी में भगीरथ के पौत्र, मानधाता के पुत्र और परम वैष्णव भक्त। अति मानवीय अर्थात मानवेतर या अलौकिक। अनात्मवाद यानी यह वाद आत्मा की सत्ता को स्वीकार नहीं करता। शरीरांत के साथ आत्मा का नाश हो जाता है। अनासक्त अर्थात निर्लिप्त या उदासीन। अनित्य यानी नश्वर या अस्थिर। अनुद्विग्न यानी शांत, चिंता रहित। अपवर्ग यानी मोक्ष। Abhinishkraman अर्थात संसार से विरक्ति, गृह त्याग। अभिभूत यानी चकित या भौचक्का। अभीष्ट अर्थात चाहा हुआ या मनोरथ। अभ्यर्थना अर्थात अनुरोध या विनती। अभ्युदय यानी वृद्धि, उत्तरोत्तर उन्नति। अमात्य यानी मंत्री। अरहत अर्थात जीवन मुक्त, मुक्त पुरुष जिसने जीवन में ही निर्वाण प्राप्त किया है और जीवन के बाद भी निर्वाण को ही प्राप्त होगा, या बौद्ध पुरोहित। अर्हता अर्थात योग्यता, परम ज्ञान, किसी पद के लिए वांछित विशेष योग्यता। अलक्तक यानी पैरों में लगाने का लाल रंग, महावर या आलता। अश्विनी कुमार अर्थात दो भाई जो आयुर्वेद के आचार्य एवं देवताओं के वैद्य हैं।
अष्टांग मार्ग यानी आठ अंगों वाला मार्ग। एक सम्यक दृष्टि, दो सम्यक संकल्प, तीन सम्यक वाणी, चार सम्यक कर्म, पाँच सम्यक आजीविका, छह सम्यक व्यायाम, सात सम्यक स्मृति और आठ सम्यक समाधि। आत्मवेत्ता अर्थात आत्मज्ञानी। आर्तनाद यानी दर्द भरी पुकार। इक्ष्वाकु यानी पुराणों के अनुसार वैवस्वत मनु का पुत्र जो सूर्यवंश या इक्ष्वाकु वंश का प्रवर्तक था, जिसकी राजधानी अयोध्या थी। उत्ताल अर्थात ऊँची। उपदेष्टा यानी उपदेशक। उपनयन संस्कार अर्थात हिंदू धर्म के अनुसार मानव जीवन के सोलह संस्कारों में से एक। इसमें यज्ञोपवीत धारण करने के पश्चात बालक को विद्याध्ययन करने के लिए भेजा जाता है। कंटकाकीर्ण अर्थात कांटों से भरा हुआ, बाधायुक्त। कार्तिकेय यानी शिव के पुत्र, जिनका पालन पोषण चंद्रमा की स्त्रियों कृत्तिकाओं ने किया था, इसी कारण यह कार्तिकेय कहलाता है। तारकारी, षण्मुख और कुमार इनके अन्य नाम हैं। काश्यप अर्थात एक प्रजापति का नाम जो रामायण और महाभारत के अनुसार ब्रह्मा के पौत्र और मारीच के मानस पुत्र थे। कुबेर धनाध्यक्ष तथा उत्तर दिशा के स्वामी माने जाते हैं। इन्होंने अलकापुरी बसाई थी। पृष्ठ संख्या इक्यासी। कौंडिल्य पंचवर्गीय भिक्षु, Gautam Buddha के अनुयायी। चातुर्मास वर्षा के चार महीनों का संयुक्त नाम चातुर्मास है। इन महीनों में विभिन्न नियमों यानी भोजन तथा कुछ आचार व्यवहारों का निषेध का पालन होता है। च्यवन यानी भृगु ऋषि और पुलोमा के पुत्र जो एक प्रसिद्ध ऋषि थे। बलवर्धक च्यवनप्राश औषधि इन्हीं के द्वारा बनाई गई है। जरावस्था यानी वृद्धावस्था। जितेंद्रिय यानी जिसने इंद्रियों को अपने वश में कर लिया हो। संयमी।
ज्योतिष्क यानी देवताओं का वर्ग। तत्व ज्ञान अर्थात अध्यात्म ज्ञान, तीन तत्व, एक ईश्वर या सर्वात्मा, दो चित्त अर्थात आत्मा और तीन अचित्त यानी जड़ प्रकृति संबंधी ज्ञान। तात अर्थात पिता, आदरणीय व्यक्ति। एक संबोधन जो बराबर के लोगों या अपने से छोटों के लिए प्रयुक्त होता है। तृष्णा अर्थात प्यास। त्रिवर्ग अर्थात धर्म, अर्थ, काम, इन तीनों की प्राप्ति ही मनुष्यों का संपूर्ण पुरुषार्थ है। पर बुद्ध के अनुसार त्रिवर्ग नाशवान है और उनसे तृप्ति नहीं होती। दुंदुभी अर्थात डंका या नगाड़ा। ध्यान योग यानी ध्यान लगाने की योग क्रिया। ध्यान अवस्थित अर्थात ध्यान मग्न। नंदन वन यानी स्वर्ग में स्थित देवराज इंद्र का उपवन। नंदीग्राम अयोध्या के निकट एक गांव जहां भरत ने चौदह वर्ष तक तपस्या की थी। निरस्त अर्थात अस्वीकार। निरोध यानी वश में करने की क्षमता। निर्वाण यानी मोक्ष। निवृत्त अर्थात विरत, मुक्त। नए रंजना गया बिहार के निकट बहने वाली फल्गु नदी का पुराना नाम। नैष्ठिक अर्थात उपनयन से लेकर ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए गुरुकुल में निवास करने वाला ब्रह्मचारी। निष्ठावान किसी व्रत के अनुष्ठान में लगा हुआ। परमार्थ अर्थात मोक्ष, उत्कृष्ट वस्तु, यथार्थ तत्व। परशुराम राजा प्रसेनजित की पुत्री रेणुका और जमदग्नि ऋषि के पुत्र। परिनिर्वाण अर्थात पूर्ण निर्वाण या मोक्ष। परिव्राजक अर्थात भिक्षा मांगकर जीवन निर्वाह करने वाला संन्यासी। पर्यंक मुद्रा योग का एक आसन, बैठने की एक मुद्रा जिसमें धनुषधारी अपना एक घुटना मोड़कर और दूसरी टांग को पीछे रखकर बाण चलाता है। पितृ ऋण पुत्र उत्पन्न करने से होने वाली ऋण मुक्ति।
पुराकाल यानी पुराने समय में, प्राचीन समय में। पुरुष सिंह यानी मनुष्यों में श्रेष्ठ। पुष्परिणी अर्थात छोटा जलाशय, कमल युक्त जलाशय। प्रज्ञा यानी बुद्धि। प्रतीति अर्थात जानकारी या ज्ञान। प्रत्यास्मरण यानी पुनः स्मरण। प्रातिमोक्ष यानी आचरण संहिता, साधुओं के लिए नियम। पृष्ठ संख्या बयासी। बलि, दैत्यों का एक राजा, भक्त प्रहलाद का महाप्रतापी पौत्र, जिससे अश्वमेध यज्ञ के समय भगवान विष्णु ने वामन रूप में तीन पग भूमि दान में मांगी थी। बाम्बी, सर्प का बिल। बृहस्पति, सौर मंडल का पांचवां और सबसे बड़ा ग्रह, एक ऋषि जो देवताओं के गुरु माने गए हैं। ब्रह्मवेत्ता यानी ब्रह्म को जानने वाला। भृगु अर्थात प्रसिद्ध मुनि जो ब्रह्मा के पुत्र माने जाते हैं। परशुराम इन्हीं के वंशज थे। भिक्षु, वह संन्यासी जो भिक्षा द्वारा प्राप्त पदार्थ का सेवन करता है। मंगलाचरण, कार्यारंभ के पूर्व की जाने वाली मंगल स्तुति। मध्य या मध्यम मार्ग, तप और भोग इन दोनों अंतों के बीच का मार्ग। मल्ल, एक वीर क्षत्रिय जाति जिसका कुशीनगर उत्तर प्रदेश के पास राज्य था। महावृक्ष यानी पीपल वृक्ष। मानधाता, सूर्यवंशी राजा युवनाश्व के पुत्र, जिसकी राजधानी अयोध्या थी। मार, बौद्ध मत में कामदेव को मार कहते हैं, जो पौराणिक कामदेव से भिन्न है और मोक्ष प्राप्ति में एक प्रकार से शैतान की भूमिका निभाता है। मुमुक्षु अर्थात मोक्ष की कामना करने वाला। मृगदाव, अनेक मृगों वाला वन। राजगृह, बिहार में पटना के निकट एक प्राचीन स्थान जो बौद्धों का तीर्थ स्थल है। लिच्छिवी, प्रसिद्ध राजवंश जो प्राचीन मगध के आसपास का क्षेत्र था और जिसका विस्तार नेपाल के पूर्वी मार्ग तक था।
उसका वर्तमान क्षेत्र मुजफ्फरपुर और वैशाली बिहार हैं। वज्रबाहु दशार्ण देश का एक राजा, जिसने अपनी पत्नी और पुत्र के रोगग्रस्त होने पर उन्हें वन में त्याग दिया था। वामदेव एक वैदिक ऋषि। वाल्मीकि रामायण के रचनाकार, आदि कवि, मुनि। विषाक्त यानी विषयुक्त, विष में बुझा हुआ। वृज्जी अर्थात एक प्राचीन जाति जिसकी राजधानी वैशाली थी, वर्तमान मुजफ्फरपुर, बिहार। शाक्य मुनि शाक्य वंश में अवतीर्ण होने के कारण Gautam Buddha शाक्य मुनि कहलाते थे। शावक पशु पक्षी का बच्चा। शुक्र एक बहुत ही चमकदार तारा। शुक्राचार्य दैत्य गुरु। श्रावस्ती श्री राम के पुत्र की राजधानी जो उत्तर कोसल के गंगा तट पर बसी हुई थी, वर्तमान बलरामपुर, उत्तर प्रदेश। श्रेयस्कर यानी कल्याणकर या मंगलकारी। सम्यक आचरण, उपयुक्त आचरण। सर्वार्थ यानी सभी प्रकार के पदार्थ और योग के विषय। सार्थवाह यानी व्यापारी। सिद्ध योगी यानी अलौकिक शक्तियों से संपन्न योगी। सुमंत यानी राजा दशरथ के मंत्री तथा सारथी। सुमेरु पर्वत एक कल्पित स्वर्ण पर्वत जिसे पर्वतों का राजा कहा गया है। सूर्यकांत मणि एक प्रकार का स्फटिक जिसे सूर्य के सामने करने से आंच निकलती है। Sankshipt Buddhacharitra. अभी आप सुन रहे थे कक्षा 8 की Hindi की पूरक पाठ्यपुस्तक Sankshipt Buddhacharitra का ध्वनि पाठ। वाचन स्वर अजीत होरो, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, ध्वन्यांकन विकास सांगवान, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.